कैसे हैं मेरे प्यारे विद्यार्थियों, मैं हूं अभिनव तुषांशु पांडे और आप सभी का स्वागत है Abhipsa की पूरी टीम की तरफ से। हमारी चल रही है भाई पढ़ाई एग्जाम की, परीक्षाओं की तैयारी के लिए कक्षा 10वीं 12वीं दोनों बोर्ड में हमारे सभी विषयों के वीडियोस आपको इसी चैनल पर दिखेंगे। तो आप अपने दोस्तों को भी बताइए, अपने जूनियर्स को भी बताइए और आ, इस चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियोस को लाइक भी करते रहिए ताकि आपके साथ साथ ज़्यादातर बच्चों को इस बारे में पता चल सके। हम जो है आज तैयारी कर रहे हैं संचार व्यवस्था की। यहाँ पर PYQ सीरीज चलेगा, मतलब प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, यानी कि पूर्व प्रश्न पत्रों से जो निकाले हुए प्रश्न हैं हम उन पर बात करेंगे। अगर समय ने इजाज़त दी तो इसके आगे जो है हम फास्ट ट्रैक रिवीजन सीरीज़ चलाते रहेंगे। और चलिए आइए हम एक एक करके सारे प्रश्नों को देखते हैं। सबसे पहली बात है कि संचार व्यवस्था क्या है और इसके आवश्यक अवयवों के नाम लीजिए। ठीक है, तो संचार व्यवस्था भाई एक, एक बिंदु से दूसरी बिंदु तक जो है सूचनाओं के ट्रांसफ़र को हम संचार कहते हैं। क्या कहते हैं? संचार किसे कहते हैं? किन्हीं भी दो बिंदुओं के बीच में सूचनाओं के आदान प्रदान को जो है हम संचार कहते हैं। वह व्यवस्था जो संचार को सुगम बना दे उसे हम संचार व्यवस्था कहेंगे। अब इसके आवश्यक अवयव क्या होंगे? पहला ये है कि यहाँ पर प्रेषक होगा। प्रेषक कौन होता है? जिसने जो है सूचना जो है वह भेजने का प्रयास किया। अब ये प्रेषक जो है सबसे पहले अपनी सूचनाओं को जो है क्या करेगा, या तो आप जैसे जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो मैं अगर फ़ोन में बात करता हूँ तो मैं प्रेषक हूँ और जो मैं बात करना चाहता हूँ वह मेरी सूचना है। तो यह सूचना जो है आप तक भेजने से पहले उसे जो है हम उसका जो है क्या करेंगे, मॉड्यूलन करेंगे, मॉड्यूलन करेंगे। अब ये मॉड्यूलन क्या होता है? मॉड्यूलन करने से जो है मेरी सूचनाएं जो है आप तक आसानी से पहुंचेंगी। जैसे कि मैंने आपको पत्र लिखा तो मैंने अपने दिमाग की सूचनाएं या अपने शब्दों को वहां पर जो है एक चित्र के माध्यम से या एक कागज़ पर उकेरा, यह मॉड्यूलन था। इस मॉड्यूलन के बाद में जो है उसको जो है मैं क्या करूँगा, उसको जो है चैनल में यानी कि चैनल में जो है भेज दूंगा। इस चैनल को और क्या कहते हैं, चैनल को जो है बोलते हैं माध्यम। अब ये माध्यम में जो है मैं उसको जो है भेज दूंगा। इस माध्यम के माध्यम और इस माध्यम के दूसरी ओर जो है आप जो प्राप्त करता होगा वो डीमॉड्यूलन करेगा, डीमॉड्यूलन करेगा और इस डीमॉड्यूलन के बाद में प्राप्तकर्ता को मेरी सूचना, प्राप्तकर्ता को मेरी सूचना मिल जाएगी। यह मुख्य रूप से जो है यह एक तरीका है। अब यहाँ पर देखिए कि प्रेषक ने सूचना भेजी, मॉड्यूलन द्वारा जो है उस सूचना को जो है क्या किया, आ, उस सूचना को जो है आ, चैनल में या माध्यम में जो है पहुंचने लायक बना दिया। जैसे कि मैंने अपने विचारों को पत्र पर लिखा। अब इस चैनल में जो है कौन-कौन से तरीके जो है हो सकते हैं। चैनल में सबसे पहले जो है हम मोडेम की बात करेंगे। मोडेम क्या होता है? मोडेम जैसे कि जो है आप लोगों ने कंप्यूटर से इंटरनेट कनेक्ट करने के लिए जो वाईफाई राउटर लगा होता है वो मोडेम का कार्य करता है। यह जो है इंटरनेट की सूचनाओं को कंप्यूटर द्वारा ग्राही और कंप्यूटर की सूचनाओं को इंटरनेट द्वारा ग्राही स्वरूप में बदल देता है। उसके बाद में जो है जियो फाइबर से भेज रहे हो तब भी जो है इंटरनेट जो है जाएगा। उसके बाद में फोर जी उपयोग करेंगे तब भी इंटरनेट जाएगा। और यदि आप जो है टेलीफोन का उपयोग कर रहे हैं, ब्रॉडबैंड लगवाते हैं, तब भी फोर जी जाएगा। तो मॉडेम के बाद जो है ये माध्यम या ये चैनल है, इसमें जो है एक तरीका है कि बहुत अधिक लंबी दूरी होने पर, बहुत अधिक लंबी दूरी होने पर सिग्नल या जो है सूचनाओं की जो है क्षमता में गिरावट आती है, उसकी ऊर्जा कम हो जाती है और ये बहुत बड़ी संभावनाएं हैं कि जो है वो सूचनाएं जो है वो पहुंचने से पहले ही नष्ट हो जाएं। इसलिए यहाँ पर जो है हम रिपीटर यानी कि पुनराव-, पुनरावर्तक रिपीटर, ये, ये जो है किस काम को करता है, ये पुनरावृत्ति करता है, पुनरावृत्ति करता है। तो रिपीटर जो है पुनरावृत्ति करता है। ये रिपीटर जो है आगे फिर से जो है, आ, माध्यम में जो है अलग-अलग तरीके से जो है क्या करेगा, आ, आपकी जो है सूचनाओं को देता रहेगा। और आखिरी में जो है आप फिर से जो है मोडेम का उपयोग करेंगे और ये मोडेम जो है आपको, तो ये डीमॉड्यूलेटर और ये मॉड्यूलेटर ये दोनों यही थे। अब यहाँ पर जो है एक और चीज़ होती है कि जब भी हमारी सूचनाएं जो है किसी माध्यम से जा रही होती हैं, उसमें चैनल लेने की उसमें जो है बहुत सारे नॉइस यानी कि बहुत सारे डिस्टर्बेंसेस आ जाते हैं और उनको जो है, उन डिस्टर्बेंसेस को, उन नॉइस को ख़त्म करने के लिए नॉइज़ गेट भी लगता है। अब ये नॉइज़ गेट यानी कि क्या होता है, तो नॉइज़ गेट जो है अनावश्यक सूचनाओं को काटने का कार्य करता है ताकि हमारी दी गई सूचनाएं अपने मूल रूप से पहुंच सकें। आप मीना बाज़ार का वो का ध्यान रखें तो मीना बाज़ार में क्या होता है या जो है किसी खेल के मैदान में क्या होता है, बहुत सारे लोग एक साथ शोर मचा रहे होते हैं। उस समय में मेरे द्वारा कही गई बात दूसरों की आवाज़ों के साथ में आ, मिलकर जो है आप तक गलत सूचनाएं पहुंचाने के लिए सक्षम है। इसके लिए जो है हम क्या करते हैं, मॉड नॉइस गेट जो है लगा देते हैं। ठीक है, तो हम लोगों ने संचार अवस्था और उसके अवयवों के बारे में बात कर ली। 2020 का ये प्रश्न है और मुझे उम्मीद है कि आप जो है इसमें अधिकतम अंक ला पाएंगे। आगे देखते हैं, संचार व्यवस्था में निम्न के का काम, काम कीजिए। प्रेषित जो है ये सूचनाएं गेटने, मतलब भेजने का कार्य करता है। अभिग्राही जो है सूचनाएं प्राप्त करने का कार्य करता है। और संचार उपकरणों में प्रेषित और अभिग्राही के दो अंतर लिख दीजिए। तो ये 2020 का प्रश्न है, अंतर बताना है तो प्रेषित सूचनाएं भेज रहा है जबकि अभिग्राही सूचनाओं को ग्रहण कर रहा है। प्रेषित जो है वो चैनल के या माध्यम के पहले आता है जबकि अभिग्राही माध्यम के बाद आता है। ठीक है, आगे देखते हैं, संचार व्यवस्था में प्रयुक्त निम्न किन्हीं तीन दो कार्यों के कार्य लिखे। ट्रांसड्यूसर, ट्रांसड्यूसर ये क्या करता है भाई? ट्रांसड्यूसर जो है क्या करता है, यह जो है सूचनाओं को एक माध्यम से दूसरे माध्यम में परिवर्तित करता है। जैसे कि मैंने आपसे जो है बात करने के लिए आ, मैं जो है अपने विचारों को आप तक पहुंचाने के लिए आवाज़ का उपयोग कर रहा हूं, लेकिन आप ये वीडियो जो है यूट्यूब पर देख रहे हैं जो कि आपको इंटरनेट से मिला है। तो मेरी आवाज़ों को या मेरे आ, इस स्वरूप को जो है वीडियो कैमरा और माइक के द्वारा जो है मैं आप तक बदल रहा हूँ, वो ट्रांसड्यूसर का काम है। पुनरावर्तक जो है क्या करता है, पुनरावर्तक जो है दी गई सूचनाओं के ऊर्जा में जो है दोबारा वृद्धि करके उसको जो है लंबी दूरी तक पहुंचने के लिए सक्षम बनाता है। प्रेषित कौन होता है, जिसने सूचनाएं भेजी वो प्रेषित होता है। बैंड पारक फिल्टर क्या होता है, बैंड पारक फिल्टर जो है सूचनाओं में जुड़े हुए नॉइस यानी कि जो है अनावर्तक शोर को जो है काटने का कार्य करता है। ट्रांसड्यूसर और पुनरावर्तक में कोई दो अंतर क्या हो सकते हैं, तो ट्रांसड्यूसर जो है वह एक प्रकार की सूचना को दूसरे प्रकार की सूचनाओं में परिवर्तित करता है, जबकि पुनरावर्तक जो है वह सिर्फ सूचनाओं को दोबारा से जो है आगे भेजने के लिए उसमें ऊर्जा का प्रचार करता है। ट्रांसड्यूसर जो है वह प्रेषित और ट्रांसड्यूसर जो है प्रेषित और आ, आ, जो प्राप्त करता है उन दोनों के पास हो सकता है। पुनरावर्तक जो है ये माध्यम के आ, में पाई जाने वाली एंटिटी है, यह सिर्फ माध्यम में दिखाई देती है। आगे बात करेंगे भूतरंग संचरण किसे कहते हैं और इस संचरण हेतु उपयुक्त आवृत्ति परास लिखिए। तो भूतरंग संचरण में क्या होता है कि दो आ, दो हमारे पास में टावर हैं और इन टावर में जो है क्या होता है कि ये जो है रेडियो तरंगे जो कि बहुत ही कम आवृत्ति के होते हैं। अब दो सौ, 200 मीटर से 200 मीटर से जो है इनका जो है तरंग दैर्ध्य जो है वो कम होना चाहिए। भाई इनका तरंग दैर्ध्य जो है 200 मीटर से कम होना चाहिए, आ, नहीं अधिक होना चाहिए। इनका जो है तरंग दैर्ध्य 200 मीटर से अधिक होना चाहिए और इनकी जो आवृत्ति होती है वह 1500 हर्ट्ज से 1500 हर्ट्ज यानी कि 1.5 मेगा हर्ट्ज इस आवृत्ति से जो है का अधिक ये 200 मीटर से कम होना चाहिए। क्या कम होना चाहिए? इसका तरंग दैर्ध्य जो है वो 200 मीटर से अधिक होना चाहिए और आवृत्ति जो है 1500 हर्ट्ज से कम होना चाहिए। ऐसी स्थिति में जो रेडियो तरंगे हैं वह ये जो पृथ्वी की सतह है इसके जो है समतल होकर इसके समांतर होकर चलने लगती हैं और इस प्रकार से सूचनाओं का आदान प्रदान होता है जिसे हम भूतरंगे कहते हैं। ठीक है, अब जो है ये भूतरंगे जो है वो बहुत ही कम दूरी पर कार्य करती हैं और ये किस प्रकार की तरंगे हैं? रेडियो तरंगे हैं। ठीक है, इसके बाद में जो है हम 2019 का ये प्रश्न है और इस संचरण हेतु उपयुक्त आवृत्ति परास लिखिए और दो गुण लिखिए। पहला गुण ये है कि इससे अधिक आवृत्ति या इससे आ, कम जो है तरंग दैर्ध्य होने पर यह पृथ्वी द्वारा जो है अवशोषित किए जा सकते हैं। दूसरा, यह यह पृथ्वी के तल के समांतर चलने वाली किरणें हैं और ये जो है आ, कम दूरी की संचार व्यवस्था के लिए उपयुक्त होते हैं। चलिए आगे बढ़ेंगे। आकाश तरंग संचरण किसे कहते हैं और इस संचरण हेतु आवृत्ति परास लिखिए। आकाश तरंग संचरण क्या होता है कि देखिए, अगर जो है लगभग जो है 40 से चालीस हजार तक, मतलब 40 मेगा हर्ट्ज से मेगा हर्ट्ज से तीस चालीस मेगा हर्ट्ज के आसपास की जो आवृत्ति है इस पर चलने वाली जो हो रेडियो तरंगे हैं, जैसे कि माइक्रोवेव है, तो ये सारी तरंगे जो हैं ये आकाश तरंगों की कैटेगरी में आती हैं। इनसे जो है दो प्रकार के जो है आ, दो प्रकार के जो है कम्युनिकेशन हो सकते हैं। पहला होता है इनसे जो है हम डायरेक्ट एक से एक एंटीना से दूसरे एंटीना तक सीधी रेखा में आ, संचार व्यवस्था स्थापित कर सकते हैं, या फिर इससे जो है सैटेलाइट कम्युनिकेशन भी हो सकता है, सैटेलाइट कम्युनिकेशन भी हो सकता है, जिससे जो है हम इसका कहाँ कहाँ उपयोग करेंगे, हम इसके लिए एफएम प्रसारण, टीवी, इन सारी चीज़ों में जो है इसका उपयोग कर सकते हैं। अब जो है हमको ये समझना पड़ेगा कि 40 मेगाहर्ट्ज़ से अधिक जो है आवृत्ति की जो है सारी की सारी आ, मतलब सारे की सारी रेडियो तरंगे जो है या विद्युत चुंबकीय तरंगे जो है इस कैटेगरी में आ सकती हैं। ये इस आवृत्ति में जो है जो तरंगे हैं वह क्षोभ मंडल और आयन मंडल को पार करके निकल जाती हैं, इसीलिए जो है यहाँ पर सैटेलाइट का उपयोग किया जाता है। 2019 से और 2021 ये दोनों वर्षों का जो है प्रश्न है। अब आगे बात करेंगे व्योम तरंग संचरण किसे कहते हैं और इस संचालन हेतु उपयुक्त आवृत्ति परास लिखिए। देखिए व्योम तरंगे क्या होती हैं, वे ऐसी तरंगे हैं जिनको जो है यदि हम आकाश की ओर भेजेंगे तो यह क्षोभ मंडल से आयन मंडल के बीच टकरा कर परावर्तित होकर पुनः वापस आ जाती हैं। ऐसी स्थिति में जो है इनका आवृत्ति परास जो है वो तीस हजार तीस मेगा हर्ट्ज के नीचे होना चाहिए और एक दशमलव पाँच मेगा हर्ट्ज से ऊपर होना चाहिए, ठीक है। तो एक दशमलव पाँच मेगा हर्ट्ज से तीस मेगा हर्ट्ज आवृत्ति परास में जो है ये तरंगें होती हैं। ये जो है आयन मंडल से जो है या क्षोभ मंडल से परावर्तित होकर जो है वापस आ जाती हैं और मुख्य तौर पर यहाँ पर ए एम मॉड्यूलेशन यानी कि ए एम एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन वाली जो है सारी संचार व्यवस्थाएं इसी के ऊपर आधारित हैं। तो 2019 का यह प्रश्न है और हम लोगों ने इसके बारे में सीखा। अब टेलीविज़न सिग्नल के प्रसारण में व्योम तरंगों का उपयोग नहीं किया जाता, क्यों? तो व्योम तरंगे जो है वह भाई व्योम तरंगों के बारे में जो है एक खास बात क्या है कि व्योम तरंगे जो है वह आयन मंडल से जो है परावर्तित होकर आ जाती हैं और इनका आवृत्ति परास जो है वो कम होता है, जबकि टेलीविज़न सिग्नल के लिए हमें अधिक आवृत्ति परास की आवश्यकता होती है और इससे अधिक आवृत्ति वाली किरणें जो है वो सीधा सीधा जो है व्योम मंडल, क्षोभ मंडल, आयन मंडल को दोनों को जो है निकाल मतलब पार करके निकल जाती हैं। तो इसीलिए टेलीविज़न सिग्नल के जो है प्रसारण हेतु हम किसका उपयोग करते हैं? आकाश तरंगों का उपयोग करते हैं और वहाँ पर जो है सैटेलाइट बिठा करके आपके टाटा स्काई में सिग्नल भेजा जाता है। 2019 का ये पादर प्रश्न पत्र है और यहाँ पर यह प्रश्न पूछा गया था। आगे देखेंगे, सिग्नलों को लंबी दूरी तक प्रसारण हेतु सूक्ष्म तरंगें उपयुक्त होती हैं, क्यों? अब देखिए सूक्ष्म तरंगों के बारे में जो है खास बात यह है कि ये ऐसी रेडियो तरंगें हैं जिन्हें हम बीम के रूप में जो है उपयोग कर सकते हैं। जैसे प्रकाश को एक निश्चित दिशा में भी भेज पाना संभव है, उसी प्रकार से आ, ये जो सूक्ष्म तरंगें हैं यानी कि माइक्रोवेव है, इनको भी एक निश्चित दिशा में ही प्रेषित करना बहुत ही आसान होता है और इसके कारण इसमें कम ऊर्जा के द्वारा भी लंबी दूरियों तक जो है हम अपना संचार स्थापित कर सकते हैं। 2022 का यह प्रश्न है और हम लोगों ने इसके बारे में भी सीखा। अब क्या श्रव्य तरंगों को रिक्त आकाश में सीधा प्रसारण संभव है? आप समझिए कि आप अगर एक ऊंची जगह पर खड़े हो जाएं और जोर से चिल्लाएं तो क्या आपकी आवाज़ बहुत दूर तक पहुंच सकती है? इसका मुख्य कारण है कि आपके आवाज़ की यानी कि श्रव्य तरंगों की जो आवृत्ति है वो बीस हज़ार हर्ट्ज से बीस हर्ट्ज से बीस हज़ार हर्ट्ज तक होती है और इस हर मतलब इस आवृत्ति रेंज में जो है गुजरने वाली जो तरंगें होती हैं उनमें बहुत ज़्यादा ऊर्जा की आवश्यकता होगी यदि हम दूरी को लंबा बनाना चाहें। इसीलिए जो है मॉड्यूलेशन का उपयोग किया जाता है। मॉड्यूलन जो है एक ऐसी प्रक्रिया है जो हम श्रव्य तरंगों को रेडियो तरंगों के ऊपर बिठाकर जो है फिर लंबी दूरी तक अपना संचार स्थापित कर पाते हैं। 2022 का ये प्रश्न है और इस प्रश्न को हम लोगों ने देखा। अब आगे देखते हैं कि एनालॉग और डिजिटल सिग्नल में अंतर लिखिए। तो भाई जब भी जो है हम, जैसे कि आप लोगों ने फिल्मों में देखा होगा कि एक व्यक्ति के दिल की धड़कनों को इस तरीके से जो है दिखाया जा रहा है, ठीक है। तो ये जो है इस तरीके के जो सिग्नल होते हैं ये एनालॉग सिग्नल होते हैं। और जबकि जो है यदि हम जो है सिर्फ पल्सेस के रूप में जो है इस तरीके से जो है सिग्नल भेजें तो यह डिजिटल सिग्नल होते हैं। एनालॉग सिग्नल जो है, तो पहले हम लोगों को क्या देखा कि एनालॉग सिग्नल जो है वह सतत सिग्नल होते हैं, सतत सिग्नल होते हैं, जबकि डिजिटल सिग्नल जो है वह पल्स के रूप में होते हैं, यानी कि सतत सिग्नल नहीं होते हैं। इन्हें हम साइन वेव द्वारा जो है प्रदर्शित कर सकते हैं, इन्हें हम शून्य और वंश के पल्सेस के द्वारा प्रदर्शित करते हैं। उसके बाद में जो है एनालॉग सिग्नल्स का जो है में जो है क्वालिटी अलग ढंग से जो है उपयोग की जाती है। यहाँ पर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक किरणों का उपयोग किया जा सकता है। आ, हमारी आवाज़ भी जो है ये एक एनालॉग सिग्नल है, जबकि यहाँ पर जो है हम अपने मूल सूचना या मूल जो है तरंगों को दूसरे रूप में जो है बदलकर पल्सेस के रूप में बदलकर सूचना संवाद स्थापित करते हैं। 2022 का यह प्रश्न है और हम लोगों ने इसके बारे में भी सीखा। अब जो है संचार व्यवस्था तंत्र किसे कहते हैं, इसके मुख्य अवयवों को समझाइए और ब्लॉक आरेख बनाइए। ये पाँच अंक का प्रश्न होना चाहिए और सबसे पहले हम लोगों ने आज के वीडियो में संचार व्यवस्था की ही बात की है। तो इसी तरीके से और भी प्रश्न हैं जिन पर हम चर्चा करते रहेंगे। आप जुड़े रहिए हमारे साथ में। यदि अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब करें और हम मिलेंगे अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।